Hello friends, welcome to another video of stock market. आज हम डिस्कस करने वाले हैं Indian Railway Catering and Tourism Corporation Limited के बारे में, जो है IRCTC। ये स्टॉक अभी एक ट्रेंडिंग स्टॉक है क्योंकि स्टॉक ने नॉट ओनली अच्छे खासे रिजल्ट डिक्लेयर किए हैं, उसी के साथ साथ एक फ्यूचर स्टॉक ये है क्योंकि आफ्टर कोविड जब चीज़ें नॉर्मलाइज हो जाएंगी, रेलवे अपने नॉर्मल कंडीशन में वापस आ जाएगा। So IRCTC is a monopoly business. Normally हम सभी जानते हैं इनका जो मेन बिजनेस है वो catering का बिजनेस है, उसी के साथ साथ ये और भी कुछ चीज़ों के ऊपर फोकस कर रहे हैं। सो इनका सेल्स भी बहुत बढ़ेगा एंड प्रॉफिट भी बहुत बढ़ेगा। Now it's a mini Ratna company. हम जानते हैं 1999 में ये इनकॉर्पोरेट हुआ था। Present market cap 43,505 crore, current price 2,790। Yesterday इसने अपनी 52 वीक्स हाई 2,750 को टच किया है, 52 वीक्स लो 1,219। ये स्टॉक ने लास्ट वन ईयर में ऑलमोस्ट डबल रिटर्न दिया है। स्टॉक का पी 161 जो कि एग्रेसिव है, लेकिन कोई कंपटीशन तो इसका है नहीं एंड ये स्टॉक ऐसा ही रहने वाला है इन अपकमिंग डेज, बट इससे इसका वैल्यूएशन नहीं घटेगा एंड स्टॉक भी ऊपर की तरफ ही जाएगा। Return on capital employed 16.6, return on equity 11.6 is good. As I said it's a monopoly business, इसका कोई पीयर्स तो नहीं है। स्टॉक ट्रेंडिंग में क्योंकि फाइव इस टू वन का इसका स्प्लिट होने वाला है। हम जानते जानते हैं स्टॉक जब स्प्लिट होता है उसके बाद स्टॉक में ऑटोमेटिकली बहुत ज़्यादा बाइंग आता है, तो स्प्लिट होने के बाद भी हम बहुत ज़्यादा अपसाइड स्टॉक में देखेंगे। नाउ अगर जून क्वार्टर का रिजल्ट को देखें तो जून क्वार्टर का रिजल्ट कंपेयर टू मार्च तो खराब है, लेकिन हम जानते हैं due to lockdown and everything इनका रिजल्ट जितना खराब होना चाहिए था उतना खराब भी नहीं है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट 112 करोड़ अगेंस्ट 145 करोड़, क्योंकि इनका एक्सपेंसेस भी बहुत घटा है। Profit before tax 111 crore compare to 139 crore, net profit 83 crore against 104 crore. When situations are like this तभी भी कंपनी ने 83 करोड़ का प्रॉफिट डिक्लेयर किया है। सो आने वाले टाइम में हम जानते हैं ये कंपनी कितना ज़्यादा प्रॉफिट मेकिंग कंपनी होगा एंड स्टॉक अगर 5000 के करीब भी चला जाए तो इसमें भी कोई शॉकिंग फैक्टर नहीं होगा। लास्ट 12 महीने का रिजल्ट देखे so sales 895 crore, operating profit 346 crore, profit before tax 401 crore and net profit 297 crore. So in this aspect results are very good. Compounding sales growth जो कि 5 इयर्स में नेगेटिव 11% है, कंपाउंडिंग प्रॉफिट ग्रोथ भी 5 इयर्स में नेगेटिव 3% है। As I said it's a future stock. अगर सी ए जी आर रिटर्न देखें सो लास्ट वन ईयर में 100% रिटर्न स्टॉक ने दिया है। रिटर्न ऑन इक्विटी 12 टू 28% के बीच, जो कि बहुत अच्छा है। अगर शेयर होल्डिंग पैटर्न देखें प्रोमोटर्स यानी रेलवे के पास 67.40% का स्टेक है, एफ आई के पास 8.07, डी आई के पास 11.29, यानी डी आई आई एफ आई को मिलकर नियर अबाउट 19% का स्टेक है, पब्लिक होल्डिंग 13.25। हालांकि कंपनी का बिजनेस उतना अच्छा नहीं रहा, फिर भी कंपनी ने डबल रिटर्न दिया है एंड इस प्राइस में भी ये स्टॉक बहुत लोगों का फेवरेट है। एंड आने वाले टाइम में नेक्स्ट 6 मंथ में इस स्टॉक से हम अच्छा खासा रिटर्न एक्सपेक्ट कर सकते हैं। एंड फाइव इस टू वन का जो स्प्लिट होने वाला है वो भी स्टॉक के लिए एक अट्रैक्टिव फैक्टर है। अगर ये वीडियो आपको अच्छा एंड इन्फॉर्मेटिव लगे, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना मत भूलेगा। स्टॉक में आप किसी भी प्राइस में एंटर कर सकते हो, लेकिन आपका होराइजन एंड आउटलुक लॉन्गर होना चाहिए। See you in the next video guys, till then good bye.